आज हम बात करेंगे कक्षा 10 के मॉडल प्रश्न पत्र के बारे में। इसको आप Modal Paper भी कह सकते हैं। इसमें आपकी जो परीक्षा होगी इसमें प्रश्न पत्र कितने नंबर का आएगा और क्या-क्या होगा और समय क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। इसके अलावा आपको मैं अन्य जो भी Modal Paper होंगे वो भी उपलब्ध करवा दूंगा। इसके अलावा आप चाहें तो मैं मोबाइल नंबर भी दे रहा हूं संस्थान का, उस पर आप चाहें तो व्हाट्सएप करके भी Modal Paper ले सकते हैं। इसके अलावा आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, CHANDRA STUDY POINT सर्च करके वहां पर भी ये सारे प्रश्न पत्र पीडीएफ के रूप में आपको मिल जाएंगे। इन प्रश्न पत्रों को हल करेंगे तो निश्चित तौर पर आपको बोर्ड परीक्षा में लाभ मिलेगा इसका, क्योंकि काफ़ी प्रश्न जो हैं इसमें आपको ये प्रश्न पत्र हल करने के बाद एक तो फायदा ये होगा, आपको स्वरूप समझ में आएगा कि किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे परीक्षा में, और आपकी जो गति है इन प्रश्नों को हल करने का जो अभ्यास है ये बन जाएगा। इसलिए आप इन सभी प्रश्नों को एक बार जरूर हल करिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे समय, तो समय जो है आपका 3 घंटे 15 मिनट का है और पूर्णांक यानी जो आपकी परीक्षा होगी कितने अंकों की होगी, 70 नंबर की होगी। इसके अलावा निर्देश आप पढ़ेंगे, प्रश्न पत्र के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। इसके अलावा प्रश्न पत्र 2 खंड आ और बा में विभाजित है, आ और बा खंड में बांटा गया है आपके प्रश्न पत्र को। इसके अलावा तीसरा पॉइंट देखेंगे, इसमें क्या होगा, ये आप देखेंगे तो बहुविकल्पीय जो है प्रश्न है इसमें, और इसमें होगा क्या, सही प्रश्न का चयन करके ओ एम आर सीट पर नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से काला करें। आपको करना क्या होगा, वहां पर ऑप्शन दिया रहेगा, जैसे मान लिया एक पहले प्रश्न का हल करना है, यहाँ पर ए बी सी और डी चार विकल्प दिए रहेंगे, उनके नीचे गोले रहेंगे, ठीक है। इन गोलों में से जैसे प्रश्न पत्र एक, जो प्रश्न एक है, इसका अगर ए ऑप्शन सही है तो आप इस गोले को काला करेंगे, अगर बी ऑप्शन सही है तो इस गोले को काला करेंगे। इसके अलावा अगर सी प्रश्न पत्र, प्रश्न जो है सही है, सी ऑप्शन सही है, माफ कीजिएगा, यहाँ पर अगर प्रश्न एक का सी ऑप्शन सही है तब आप सी का नीचे जो है इसको काला करेंगे। अगर डी ऑप्शन सही है तो डी के नीचे वाला गोला जो है इसको आप पूरी तरह से काला करेंगे। अभी मैं प्रश्न पत्र का जो एम ओ एम आर सीट होगी मैं अभी आपको दिखा दूंगा अगले वीडियो में, और किस तरह से आपको उसको भरना है और रोल नंबर इत्यादि कैसे आप सेट करेंगे, उसको कैसे भरेंगे, कैसे लिखेंगे, ये सारी चीज़ें हम उस वीडियो में आपको बता देंगे।
यहाँ पर आप आगे देखेंगे, यहाँ पर आप देख पाएंगे क्या हो जाएगा, बहुविकल्पीय जो प्रश्न पत्र जो प्रश्न होंगे खंड आ के, खंड आ के जितने भी बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे उन सभी को आप ओ एम आर सीट पर करेंगे। इसके अलावा खंड आ में बहुविकल्पीय प्रश्नों हेतु एक अंक निर्धारित है, यानी जितने भी खंड आ में प्रश्न होंगे उनके लिए एक नंबर आपको मिलेगा। उसके बाद प्रश्न पत्र के खंड आ के प्रश्नों को हल करने हेतु एक घंटा तथा खंड बा के प्रश्नों को हल करने हेतु दो घंटे का जो समय है निर्धारित किया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे। इसके अलावा इसको पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आपके देखेंगे तो प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उसके निर्धारित अंक दिए गए हैं। ठीक है, हम आगे देखेंगे। इसको आप चाहे तो वीडियो को रोक के स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, निश्चित तौर पर आपको फायदा मिलेगा इसका। इसको हल जरूर करिएगा आप। यहाँ पर पूर्णांक जो है बीस नंबर का है, खंड आ के लिए ये बात हो रही है। यहाँ पर पहला प्रश्न क्या होगा, बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल युग या फिर शुक्लोत्तर युग। मैं आपको बता दूं, इन सभी प्रश्नों को मैं भी सॉल्व पेपर के रूप में अभी आपको देखने देने वाला हूं। अगला जो भी वीडियो आएगा, पहले बहुविकल्पीय प्रश्नों को एक वीडियो बनाऊंगा, उसके अलावा जो भी खंड बा है उसका अलग वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा। और सिर्फ ये हिंदी के लिए ही नहीं, इसके अलावा विज्ञान, अंग्रेजी, सामाजिक विज्ञान और इसके अलावा अन्य जो भी सब्जेक्ट हैं आपके, सभी को कवर करेंगे हम। क्या हो जाएगा, चिंतामणि किस विधा की रचना है, गबन किसकी रचना है। और इसके अलावा हम आगे देखेंगे शुक्ल युग की समयावधि क्या है और नेड का निर्माण फिर किस विधा की रचना है, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये सारे, इनको सभी लोग, इन सभी को, इन सभी प्रश्नों को एक बार हल कर लीजिएगा, आपको बोर्ड परीक्षा में निश्चित तौर पर इसका लाभ देखने के लिए मिलेगा। हो सकता है यहाँ से आपको कुछ प्रश्न उसमें बोर्ड परीक्षा में देखने के लिए भी मिल जाए, इसलिए भी आप जरूर हल करिएगा इसको। मधुशाला जो है किसकी रचना है और हर भारत भारती किसकी रचना है, आधुनिक काल कब से कब तक है, मतीराम जो है किस युग के कवि हैं और हास्य रस का स्थायी भाव क्या है, ये आप बताएंगे। उसके बाद सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात मनोनील मणि शैल पर आतप पर्यो प्रभात प्रकाश, ये आपको बताना है इसमें कौन सा अलंकार है। और अलंकार से संबंधित मैंने वीडियो आपको दिया है, इसको भी आप देख लीजिएगा। रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं, इसको भी आप देखेंगे। और आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है, ये आप बताएंगे। और प्रत्येक के कितने भेद होते हैं, ये आप बताएंगे।
एक, दो, पाँच, छः, तीन होते हैं, कितने होते हैं ये आप बताएंगे। इसके अलावा पीताम्बर में कौन सा समास है और आंसू का तत्सम रूप क्या है। और मैं आपको बता दूं, समास से संबंधित मैंने वीडियो अपलोड किया है, इसको भी आप जरूर देखिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, प्लेलिस्ट जो बनी हुई उसको आप देख लेंगे तो निश्चित तौर पर आपको बोर्ड परीक्षा कक्षा 10 के लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो वहां पर आपको मिलेंगे। उनको आप देखते हैं तो निश्चित तौर पर आपको लाभ मिलने वाला है। बहुत कम समय में मैं बहुत बड़ा और लंबा वीडियो नहीं बनाता हूं, क्योंकि आप सभी को अन्य सब्जेक्ट भी तैयार करने रहते हैं और अन्य काम भी रहते हैं, इसीलिए मैं सिर्फ उतने ही चीज़ें बताता हूं आपको वीडियो में, ताकि वीडियो लंबा ना हो और आपका समय बर्बाद ना हो। आगे हम देखेंगे यण संधि का गुण सू, संधि सूत्र होगा क्या होगा, ये आपको बताना है। और फलस्य शब्द का वचन एवं विभक्ति बतानी है और अपठत धातु का वचन एवं पुरुष बताना है आपको। मैं सिर्फ ये चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ ताकि आप इनको, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और नोट भी कर सकते हैं वीडियो को रोक के भी। इनको आप हल कर लीजिएगा जरूर, इनको हल जरूर करिएगा, मेरी सलाह यही रहेगी आप सभी को। यहाँ पर हम देखेंगे खंड बा की शुरुआत हो जाएगी, 50 नंबर का पूर्णांक होगा ये। यहाँ पर आप देखेंगे, इसको आपको हल करना है, पूरा प्रश्न आप देखेंगे, अभी मैं हल करवा दूंगा बाद में अलग वीडियो बना के। इसको आप देख लेंगे, इसको भी हल करेंगे। इसके अलावा दूसरा प्रश्न जो है ये भी आप दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर देना है, ये तीन प्रश्न है। और ये जो प्रश्न है छः नंबर का प्रश्न है। इसके अलावा जो ऊपर दिया गया था गद्यांश उसका भी छः नंबर है, इनको आप हल करेंगे। और इसके अलावा संस्कृत का तीसरा प्रश्न होगा ये, इसको भी आप हल करेंगे, ये भी पाँच नंबर का प्रश्न है ये। अथवा में करके इनमें से किसी एक का प्रश्न, इनमें से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है आपको। और इसके अलावा चौथा प्रश्न होगा, ये भी पाँच नंबर का है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये सारे। अभी किस तरह से आप पेपर हल करेंगे और कैसे आपको परीक्षा में लिखना है, ये सारी चीज़ें भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, इसीलिए चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। अपने पठित खंडकाव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, ये तीन नंबर का आता है। और मैं आपको बता दूं, इन तीन नंबर्स के लिए मैंने सभी खंडकाव्यों के बारे में आपको बताया है। मुक्तिदूत हो गया, और उसके अलावा ज्योति जवाहर हो गया, मेवाड़ मुकुट हो गया, अग्रपूजा हो गया, जय सुभाष हो गया, मातृभूमि के लिए कर्ण, करमवीर भारत, तुमुल खंडकाव्य, इन सभी खंडकाव्यों के बारे में मैंने आपको बताया है। और छठवां अगर मैं आपको बात, आपके लिए बात करूं, छठवां क्या हो जाएगा, का नंबर प्रश्न की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या होगा, पाँच नंबर का ये प्रश्न होगा और जीवन परिचय से संबंधित वीडियो है ये। ये प्रश्न जो है जीवन परिचय से संबंधित है। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जीवन परिचय से संबंधित मैंने जो वीडियो अपलोड किया है उसको आप जरूर देखिएगा, निश्चित तौर पर आपको लाभ मिलेगा इसका।
यहाँ पर हम देखेंगे राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद और आचार्य रामचंद्र शुक्ल, और तीनों कवियों के बारे में मैंने उस वीडियो में बताया है। उसके अलावा यहाँ पर यहाँ पर लेखक हैं और नीचे जो है कवि हैं। कवियों और लेखकों के बारे में मैंने डिटेल में बात की है, उसको आप जरूर देखिएगा उस वीडियो को। उन अलग अलग वीडियो बनाए गए हैं, आप देख लेंगे उसको, आप कवर कर पाएंगे। इसके अलावा एक श्लोक आता है, दो नंबर का रहेगा, इसको भी आप याद कर लीजिएगा अपनी पाठ्य पुस्तक से। और इसके अलावा संस्कृत में, संस्कृत के जो प्रश्न हैं इनको भी उनके उत्तर देने हैं। और ये जो है चार नंबर के प्रश्न होंगे, इसमें से दो प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं। और जो नौवां प्रश्न होगा ये नौ नंबर का प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है और किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। ये नौ नंबर का प्रश्न होगा। इसमें आप करेंगे क्या, इन सभी के बारे में आपको एक बार स्वयं से लिखना होगा। अगर आप इन सभी विषयों को लिख लेते हैं तो काफ़ी हद तक ये कहा जा सकता है कि इन चारों में से कोई भी एक विषय आपको देखने के लिए मिल सकता है। इसीलिए आप इन चारों विषयों पर एक बार स्वयं से जरूर लिखेंगे। और नौ नंबर का यह प्रश्न होने वाला है, आप जरूर ध्यान रखिएगा इसका। और मैं आपको बता दूं, अगर ये सारी चीज़ें कवर कर लेते हैं तो कम से कम नब्बे प्लस नंबर आ सकते हैं आपके, नब्बे से ज़्यादा नंबर आप ला सकते हैं, पंचानबे नंबर तक कवर कर सकते हैं हिंदी में। इसीलिए इस वीडियो को आप जरूर देखिएगा। इस वीडियो में जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं उनको आप सॉल्व जरूर करिएगा, यानी उस इस प्रश्न पत्र को आप स्वयं से जरूर हल करिएगा। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप से इस प्रश्न पत्र को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद इसके अलावा आप चाहे तो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की वेबसाइट से भी इस प्रश्न पत्र को डाउनलोड कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की वेबसाइट से भी डाउनलोड किया जा सकता है इस प्रश्न पत्र को। कैसा लगा ये वीडियो आप जरूर कमेंट करिएगा। बाकी मैंने सभी जो भी प्रश्न इसमें पूछे गए हैं उनको अभी मैं अगले वीडियो में कवर करवा दूंगा। इसके अलावा अभी मैं अन्य वीडियो भी प्रश्न पत्र के बनाऊंगा, उनको भी आप जरूर देखिएगा। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।